BOTANY lecture के सभी वीडियोज को पाने के लिए सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें।
हेलो गाइस, वेलकम बैक। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BOTANY Lecture's में। गाइस, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे fruits, typesoffruits। Fruits क्या होता है और fruits कितने प्रकार का होता है, इसी पर डिस्कशन आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आप लोग हमारे साथ बने रहेगा बरोबर और कंटिन्यू इस पूरे वीडियो को देखने का प्रयास कीजिएगा। Very very most important type का यह है क्वेश्चन यहाँ पर आपका क्लियर होने जा रहा है। थ्योरेटिकल अगर आप देते हैं एग्जाम तो भी आपके लिए बहुत बेटर है ये है। अगर आप ऑब्जेक्टिव टाइप का कोई एग्जाम देने जा रहे हैं, कंपटीशन में बैठने जा रहे हैं, तो भी एक या दो क्वेश्चन इस टॉपिक से आपको देखने को मिल ही जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैच्योर रिप्ड और ovary is known as fruit. कह सकते हैं कि जो मैच्योर ओवरी होती है उसी को हम क्या कहेंगे, fruits कहेंगे। ठीक है, वही कन्वर्ट यानी ओवरी कन्वर्ट हो जाती है मैच्योर होने के बाद फ्रूट में कन्वर्ट हो जाती है। Fruits are of three types. अब जो fruits होता है गाइज वो तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, पहला सिंपल फ्रूट, दूसरा एग्रीगेट फ्रूट और तीसरा कंपोजिट फ्रूट। ये तीन टाइप के fruits होते हैं। अब एक बार पहले आपका सारा का सारा कॉन्सेप्ट यहाँ पर मैं क्लियर कर दे रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद एक एक पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। पहले यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। जैसे देखिए, पहला जो होता है फ्रूट वो सिंपल टाइप का होता है, क्लियर हो गया, सिंपल टाइप का पहला फ्रूट हो गया। दूसरा हो जाएगा एग्रीगेट, तीसरा हो जाएगा कंपोजिट। अब इन तीनों में के बाद सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा जिस पे आपको फोकस करना है वो सिंपल फ्रूट पर करना है गाइस। ठीक है, सिंपल fruits जो होता है वो टू टाइप्स के होता है, पहला है ड्राई फ्रूट और दूसरा है फ्लैशी फ्रूट। ठीक है, अब ड्राई fruits पे आते हैं। ड्राई fruits कितने प्रकार का होता है, very very most important. Dry fruits जो होता है गाइस थ्री टाइप्स के होते हैं, डेहिसेंस, इनडेहिसेंस या नॉन डेहिसेंस, और तीसरा होता है साइजोकार्पिक। तब तीनों को समझने का प्रयास कीजिए। पहले चलिए डेहिसेंस पर बात करते हैं। डेहिसेंस का मतलब ऐसे fruits जो आसानी से क्या होंगे, फूट सकते हैं, अलग हो सकते हैं, ब्रेक हो सकते हैं, तो उसे हम डेहिसेंस fruits बोलेंगे। और मोस्टली प्लांट पर ही मेच्योर होने के बाद ये अलग-अलग बिखर सकते हैं, आसानी से ब्रेक हो सकते हैं, तो ऐसे fruits को डेहिसेंस fruits बोलते हैं। ठीक है, इसके अंतर्गत आ जाएगा लेग्यूम, फॉलिकल, सिल्क्यूआ और कैप्सूल। किसी किसी बुक में आप देखेंगे तो पांच प्रकार के होते हैं, सिल्क्यूला भी दिया रहता है। ठीक है, तो मोस्टली यहाँ पर सिल्कुआ ही है, दोनों सेम एक जैसे ही होते हैं, बस हल्का सा डिफरेंसेस होता है। तो मोस्टली सिल्क्यूला को भी हम सिल्कुआ के अंतर्गत ही इसमें रखे हैं। ठीक है, dehiscence fruits four, four types के होता है, एंड डेहिसेंस भी फोर टाइप्स के होता है। पहला एकीन, कैरियोप्सिस, सिप्सेला एंड समारा। तीसरा हो जाएगा साइजोकार्पिक। साइजोकार्पिक में आ जाएगा लोमेंटम, क्रीमोकार्प, कर्सरस और रेगमा। अब इसमें से अगर पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन होगा तो आपको बता दें लेग्यूम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, फिर उसके बाद कैप्सूल इंपॉर्टेंट होता है, कैरियोप्सिस इंपॉर्टेंट होता है, लोमेंटम इंपॉर्टेंट होता है, क्रीमोकार्प इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। ये इतना ड्राई fruits के यही इतने इंपॉर्टेंट है। लगभग पांच अच्छे ऐसे हैं टाइप फ्रूट के जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फ्लैशी fruits, अगला हो जाएगा दूसरा number fleshy fruit. Fleshy fruit कितने प्रकार का होता है देख लीजिए, बेरी पहला, दूसरा पोम, तीसरा पेपो, चौथा बलस्टा और पांचवा एम्फीसार्का। एम्फीसार्का ये पांच प्रकार के होते हैं। अब आ जाते हैं एग्रीगेट में। तो दोस्तों एग्रीगेट जो फ्रूट होता है वो फोर टाइप्स का होता है। स्टेरियो ऑफ एकीन, यानी जो एकीन है वही कंपाउंड रूप में हो जाते हैं, एग्रीगेट हो जाते हैं, स्टेरियो ऑफ एकीन नाम दिया गया है यहाँ पे। अगला हो जाएगा स्टेरियो ऑफ फॉलिकल्स, यानी ये वाला जो फॉलिकल्स है वो कंपाउंड हो जाता है, एग्रीगेट हो जाता है, इसको यहाँ पर बोलते हैं स्टेरियो ऑफ फॉलिकल्स, ठीक है। कुल मिला के देखा जाए तो सिंपल टाइप के जो fruits होते हैं उसी के कुछ ऐसे fruits हैं जो यहाँ पर एग्रीगेट होकर के एग्रीगेट टाइप का fruits तैयार करते हैं, ठीक है। आगे हो जाएगा स्टेरियो ऑफ बेरीज, तो ये जो बेरी फ्रूट है फ्लैशी का, यही हो जाएगा स्टेरियो ऑफ बेरीज। अगला हो जाएगा स्टेरियो ऑफ ड्रूप, जो ड्रूप फ्रूट है, ठीक है, वही क्या हो जाएगा यहाँ पर कंपाउंड हो जाएगा। ड्रूप टाइप का जो fruits होता है वो आपके फ्लैशी टाइप के फ्रूट में आ जाता है। यहाँ ऊपर ऐड कर लीजिएगा या फिर नीचे ऐड कर लीजिएगा। ड्रूप, ड्रूप भी क्या है, किसका टाइप है, ये एक फ्लैशी फ्रूट का है, ठीक है। तो यही ड्रूप फ्रूट क्या हो जाएगा, एग्रीगेट हो जाएगा, स्टेरियो आप ड्रूप बना देगा। अगला हो जाएगा नेक्स्ट सोरोसिस, कंपोजिट में आ जाएगा सोरोसिस और सिकोनस, ये दो प्रकार का ये होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर डिटेल में हम चलते हैं थोड़ा सा, जो अभी आपने कॉन्सेप्ट क्लियर किया है अब उसी को यहाँ पर डिटेल्स में हम डिस्कस करने वाले हैं। Single fruits develop from the ovary of the flower. जब सिंगल fruits का डेवलपमेंट ओवरी मीन्स फ्लावर के ओवरी से होता है तो ऐसे fruits को हम सिंपल फ्रूट बोलते हैं, ठीक है। सिंपल fruits जो होता है वो टू टाइप्स का होता है, एक ड्राई और फ्लैशी। एंड हो जाएगा यहाँ पे कर लीजिएगा या एंड।
अब इस पे आते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं ड्राई फ्रूट पर। तो दोस्तों जो ड्राई फ्रूट्स होता है वो थ्री टाइप्स के होता है, also divided into three types, three groups, dehiscence, indehiscence and schizocarpic type. ये तीन प्रकार के होगा। पहले पे हम डिस्कस करते हैं पहले डेहिसेंस fruits. दोस्तों डेहिसेंस fruits किसे बोलते हैं? Fruits generally dehisces and lose the seed after maturity. मतलब मैच्योर होने के बाद ऐसा fruits जो क्या हो जाएगा, आसानी से डेहिसेंस हो जाए, प्लांट पर ही डेहिसेंस होने लगे, तो ऐसे fruits को हम क्या बोलेंगे, डेहिसेंस फ्रूट। ठीक है, यानी डेहिसेंस का मतलब यहाँ पर फटने से है। अगर कोई फ्रूट मैच्योर हो गया है और प्लांट पर ही फट जा रहा है, सेपरेट हो जा रहा है, सीड सब बाहर आ जा रहे हैं, तो ऐसे कंडीशंस बोलते हैं डेहिसेंस होना। तो जो आसानी से प्लांट पर ही डेहिसेंस हो जाते हैं उन्हें डेहिसेंस fruits कहा जाता है। एज सिंपल is that. ठीक है, चलिए बात करते हैं आगे। नेक्स्ट वन पहला हो जाएगा इसमें लेग्यूम। लेग्यूम या पॉड इसको बोलते हैं। Develop from dry, dry fruits है, सिंपल सी बात है। Monocarpellary superior ovary, monocarpellary superior ovary से इसका डेवलपमेंट होता है। अगर ऐसे fruits का डेवलपमेंट जो मीन्स लेग्यूम टाइप का जो fruits होते हैं उसका डेवलपमेंट मोनोकार्ट, मोनोकार्पेलरी और सुपीरियर ओवरी से होता है। यानी ओवरी कैसी होती है, सुपीरियर होती है, तो कार्पेल्स की संख्या उसमें एक ही होता है। तो ऐसे टाइप के फ्रूट को लेग्यूम्स फ्रूट या पॉड fruits कहते हैं। और इस कंडीशंस में इसमें प्लेसेंटेशन होता है मार्जिन। फॉर एग्जांपल के तौर पे जो लेग्यूम फैमिली है, लेग्यूमिनस फैमिली है, उसके लगभग जितने भी मेंबर्स हैं लगभग उन सभी में लेग्यूम होता है, फली बनती है। ठीक है, पी और ग्राम यहाँ पे आपके सामने हमने रख दिया है। आगे बात करते हैं फॉलिकल। इंपॉर्टेंट है फॉलिकल क्या है। Follicle it develop from uni R R bi, एक या एक से यानी कि दो, एक, एक कार्पेल्स या दो कार्पेल्स के माध्यम से इसका फॉर्मेशन होता है। और इस कंडीशन में इसमें जो ओवरी है वो हमेशा सिनकार्पस ना होकर के बल्कि कैसी होती है, एपोकार्पस। जब सभी कार्पेल्स आपस में जुड़ जाते हैं तो दोस्तों उसको सिनकार्पस बोलते हैं, और कार्पेल्स अगर अगर अलग-अलग होते हैं, सेपरेट होते हैं, तो ऐसे कंडीशन में इसको क्या बोलते हैं, एपोकार्पस बोलते हैं। But it dehiscence by the sutures, for example Calotropis. इसका डेहिसेंस प्लांट पर ही मैच्योर होने के बाद आसानी से हो जाता है, तो ऐसे कंडीशंस को फॉलिकल बोला जाता है। अगला नेक्स्ट, तो आपने फॉर एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे कैलोट्रोपिस देखा है। सिल्कुआ, सिल्कुआ या सिल्क्यूला लगभग दोनों सेम ही होते हैं, इसलिए एक ही में रख दिया गया है, ठीक ना। Develop from bicarpellary superior ovary, दो कार्पेल वाले सुपीरियर ओवरी से इसका डेवलप होता है, ठीक है। With parietal placentation the ovary divided with a replum, it dehiscens from below upward by both structures. For example, Brassicaceae small siliqua is called silicula. यानी कि ब्रेसिकेसी फैमिली इसका बेस्ट एग्जांपल हो जाएगा, जिसमें दो कार्पेल्स पाए जाते हैं और दो कार्पेल्स फॉर्मेशन सिलिकुला का, सिलिकुआ का होता है। अब यही सिल-, सिल्कुआ सिल्कुला कैसे हो जाता है, कब टर्म यूज करते हैं, तो जब सिल्कुआ फ्रूट स्मॉल हो, हो जाता है, छोटा होता है, किसी किसी में स्मॉल होता है, है वही फ्रूट, तो ऐसे को बोला जाता है सिल्क्यूला, ठीक है। कैप्सुला बेस्ट एग्जांपल इसका हो जाएगा, कैप्सुला, ठीक है। ये आप देख सकते हैं सिल्कुला। अगला और नेक्स्ट, ये मदार है, कितना खूबसूरत दिख रहा है, आप देख सकते हैं। कैप्सूल नेक्स्ट हो जाएगा capsule, develop from superior bi to multi carpel, ठीक है। दो या दो से अधिक कार्पेल से इसका फॉर्मेशन होता है और इस, इसमें सुपीरियर ओवरी पाई जाती है कैप्सूल में, ठीक है। तो capsule dehiscence through pores, capsule का डेसेंस जो होता है एक पोर के माध्यम से होता है, पोरिसाइडल बोलते हैं इसको। लॉक्यूल्स लॉक्यूलोसाइडल और शेप सेप्टिसाइडल, ठीक है, सेप्टिसाइडल। तो इन तीन तरीके से इसका सेपरेशन यानी कैप्सूल का हो सकता है। फॉर एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे कैप्सूल्स का यहाँ पर हो जाएगा भिंडी, लेडी फिंगर और इधर हो जाएगा धतूर, अफीम भी है इसी का, ठीक है ना, अफीम कैप्सूल टाइप का फ्रूट्स है। अगला हो जाएगा non dehiscence fruit. Non dehiscence fruit क्या होता है, जो आसानी से प्लांट पर ही डेसेंस ना हो, ऐसे फ्रूट्स को क्या बोलते हैं, नॉन डेसेंस fruits बोलते हैं। The fruits never dehiscence and the seed only are release, it is a following type. कभी डेसेंस नहीं होता है, इसको रिलीज करना पड़ता है यानी खुद के माध्यम से, तभी सीड बाहर आ सकता है, ठीक है। इसके अंतर्गत एकीन सबसे पहला फ्रूट्स हो जाएगा। स्मॉल होता है, छोटा होता है, वन ड्राई होता है और one chambered and seeded fruit develop monocarpellary superior ovary, एक सीडेड होता है और मोनोकार्पेलरी से इसका फॉर्मेशन होता है।
ठीक है, फॉर एग्जांपल आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है क्लेमेटिस, ये हो जाएगा क्लेमेटिस का फ्लावर हो जाएगा और ये भी आपके सामने क्लेमेटिस ही दिख रहा है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगला करियोप्सिस। करियोप्सिस फ्रूट्स जो होता है ग्रेमिनी फैमिली में पाया जाता है, पोएसी फैमिली का करेक्टरिस्टिक्स फीचर्स है। ड्राई वन सीडेड, ड्राई होता है और एक सीडेड का होता है। Fruit develop free superior ovary, pericarp and seed coat are fused. It is characteristic fruit of Poaceae. Characteristic fruit है किसका? पोएसी फैमिली का। अगला हो जाएगा नेक्स्ट, तीसरा सिप्सेला, ड्राई होता है, one chambered one seeded fruit developing bicarpellary inferior ovary. अगर बाइकार्पेलरी सुपीरियर ओवरी से फॉर्मेशन होता है तो वो क्या हो जाएगा? कैरियोप्सिस हो जाएगा। इंफीरियर ओवरी से होता है तो सिप्सेला। फॉर एग्जाम्पल इसके तौर पे आ जाएगी एस्टेरेसी फैमिली। अगला नेक्स्ट हो जाएगा nut, a dry one chambered one seeded, एक चैम्बर का एक सीडेड का बना हुआ, ऐसे में कौन सा फ्रूट हो जाएगा? नट हो जाएगा। बाई मल्टी कार्पेलरी ओवरी, बाई या फिर मल्टी कार्पेलरी ओवरी के माध्यम से इसका फॉर्मेशन होता है। पेरिकार्प इज हार्ड, जो पेरिकार्प होता है बाहर का वो हार्ड होता है। फॉर एग्जाम्पल चेस्टनट, चेस्ट नट, सिंघाड़ा हो जाएगा इसी में। ठीक है, ये सब इसी में आ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, समारा, ड्राई इंडेंसेंस, वन आर वा टू सीडेड, एक या एक से दो सीड का होता है। Fruit developing from superior bi or var multicarpellary ovary, the pericarp is with shaped Hyptis for example हो जाएगा इसका। समारा जो फ्रूट्स होता है वो ड्राई एंड इंडेसेंस फ्रूट होता है, वन आर वार टू सीडेड का बना होता है। ठीक है, सुपीरियर ओवरी होती है, बाई आर वार मल्टी कार्पेल्स वाली होती है। फॉर एग्जाम्पल हिप्टेज आपके सामने रखा हुआ है, ये देख सकते हैं समारा। ओके, नेक्स्ट हो जाएगा साइजोकार्पिक, अगला फ्रूट हो जाएगा fruit break down into small one seeded. ठीक है, स्मॉल होता है और एक सीड का होता है, ऐसे फ्रूट को साइजोकार्पिक बोलते हैं। इसके अंतर्गत हो जाएगा लोमेंटम, पहला हो जाएगा lomentum, constricted legume and break in acacia. Constricted बहुत चिपटा हुआ, चिपका हुआ सब टाइप का इसका फ्रूट होता है, तो इसको लोमेंटम बोलते हैं। एक तरीके से देखा जाए तो लेग्यूम की तरह ही दिखाई देता है, लेग्यूम ही है, लेग्यूमिनेसी फैमिली में ये भी आता है, तो ऐसे फ्रूट को हम लोमेंटम बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल में इसमें देख लीजिएगा एकेसिया, एकेशिया बमूल का हो गया, ठीक है, एकेशिया फिस्टुला अमलतास हो गया, इन सब के फ्रूट्स जो होते हैं वो लोमेंटिव टाइप के फ्रूट्स होते हैं, लेग्यूम नहीं होते। अगला हो जाएगा cremocarp, develop from bicarpellary chamber. Bicarpellary chamber से यानी दो कार्पल से इसका फॉर्मेशन होता है और one seeded part is called attached carpophore, it is characteristic. ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है इस इस टाइप के फ्रूट का, ठीक है। फॉर एग्जांपल के तौर पे इसमें आ जाएगा धनिया, देख सकते हैं आप कोरिएंड्रम, ये हो जाएगा। Regma, dry schizocarpic fruit develop from tricarpellary syncarpous superior ovary. Tricarpellary से हमेशा इसका फॉर्मेशन होता है रेगमा का, जैसे फॉर एग्जांपल रेसिनस हो जाएगा इसमें, रेसिनस कम्युनिस अरेंड आपके सामने ये रहा, ठीक है। अगला हो जाएगा कर्सुलस डेवलप फ्रॉम बाइकार्पेलरी, दो कार्पेल्स इसमें भी होता है, सिनकार्पस होता है और सुपीरियर ओवरी होती है, ठीक है। Becoming quadrilocular due to false septa, कई लाक्यूल का फॉर्मेशन हो जाता है इसमें फॉल्स सेप्टा फॉर्मेशन होने की वजह से। जैसे फॉर एग्जांपल हो जाएगा इसमें लेबिएटी, ये है लेबिएटी फैमिली का फ्रूट्स। अगला नेक्स्ट हो जाएगा फ्लैशी फ्रूट। दोस्तों फ्लैशी फ्रूट्स क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। The fruits has fleshy pericarp, ऐसे फ्रूट जिसका स्ट्रक्चर बाहर संरचना से यानी बाहर की संरचना जो होती है फ्लैशी होती है, मोटी होती है, थिक होती है और चिकनी होती है। पहला इसके अंतर्गत हो जाएगा drupe. Drupe develop from syncarpous, syncarpous ovary के माध्यम से इसका फॉर्मेशन होता है। The epicarp form the skin, epicarp जो होती है वो स्किन का फॉर्मेशन करती है, पतली लेयर का फॉर्मेशन करती है। मेसोकार्प इज ऑफन फ्लैशी, अंदर का जो होता है वो भी पूरा फ्लैशी होता है, जैसे मैंगो और, और फाइब्रस कोकोनट, अगर फाइब्रस है तो वो कोकोनट हो जाएगा, फाइबर्स पाए जाते हैं, रेशे पाए जाते हैं। बट एंडोकार्प इज स्टोनी, अंदर का जो कार्प होता है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग होता है, स्टोनी होता है। अब आप आम की गुठली भी आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रांग होती है, ठीक है। और उसी तरीके से नारियल का भी होता है। आगे बढ़ते हैं next, berry by multi.
कार्पेलरी। बेरी जो होती है बाई या फिर मल्टी कार्पेलरी का होता है, सिनकार्पस होता है, सुपीरियर ओवरी होती है, समटाइम इंफीरियर ओवरी, कभी कभी इंफीरियर ओवरी जब होती है तो भी ये बेरी टाइप का फ्रूट्स हो जाता है। मेनी सीडेड फ्लैशी, कई सीड होते हैं, फ्लैशी होता है, pulp is present, for example tomato, guava, अमरूद हो गया और टमाटर हो गया, इसको आप देखेंगे इसके सीड जो होते हैं बीच में ढसे हुए हो रहते हैं, तो ऐसे फ्रूट को बेरी टाइप का फ्रूट बोला जाता है, ठीक है। पेपो, अगला हो जाएगा pepo. Develop from tricarpellary syncarpous inferior ovary, ovary inferior होती है, ट्राई कार्पेलरी से यानी सभी कार्पल जुड़े भी होते हैं, सिनकार्पस भी होता है और तीन कार्पल्स के माध्यम से इसका फॉर्मेशन होता है पेपो का। It is characteristic fruit of member of Cucurbitaceae. सबसे बेस्ट एग्जांपल है इसका फैमिली कुकुरबिटेसी में ही ये पाया जाता है। सामने देख लीजिए लौकी आपके सामने दिख रही है। पोम, पोम टाइप का फ्रूट क्या है? It is a false fruit, ये एक प्रकार का फॉल्स फ्रूट है, developing from multicarpellary syncarpous and inferior ovary. Thalamus make the main part of the fruit, thalamus जो होता है बनाता है main part of the fruit, for example apple, pears etc. Apple और पियर्स ये सब हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट हो जाएगा हेस्पेरिडियम। हेस्पेरिडियम टाइप का फ्रूट्स कौन सा है? Characteristic fruit of citrus develop from multicarpellary syncarpous superior ovary. Superior ovary होती है, सिनकार्पस होता है और मल्टी कार्पेलरी पाया जाता है। तो ऐसे कंडीशंस में कौन सा हो जाएगा? सिट्रस हो जाएगा, नींबू। ये आप देख सकते हैं नींबू आपके सामने दिख रहा है। और ये रहा पोम टाइप का जो होता है फॉल्स फ्रूट जिसे बोलते हैं वो हो जाएगा सेब। अगला हो जाएगा ballista. Ballista it is characteristic fruit of pomegranate. एक कैरेक्टरिस्टिक फ्रूट है किसका? पोमोग्रेनेट का, अनार का। ये आपके सामने दिख रहा है बलस्टा। एम्फिसरा का, एम्फिसरा का क्या है? It is has, it is characteristic fruit of wood apple, characteristic fruit रखता है। और ये क्या हो जाएगा इसके अंतर्गत? वुड एप्पल, कैथबेल जिसको बोलते हैं। तो आई होप कि आप लोगों ने अभी तक देखा सारे के सारे फ्रूट्स जो थे हमने आपको बता दिया, फ्लैशी और ड्राई टाइप के। ड्राई में जो तीनों होते हैं वो भी हमने आपको बता दिया, ठीक है। अब बात करते हैं एग्रीगेट फ्रूट। दोस्तों एग्रीगेट फ्रूट क्या होता है? Aggregate fruit develop from many carpels of apocarpous ovary. It has following types. Stereo of follicle, follicle जो होगा मिचेलियम पाया जाएगा, ये फॉलिकल ये वाला हो जाएगा। उसके बाद है इटेरियो ऑफ एकीन, एकीन का भी होता है तो ये एकीन का हो जाएगा। फिर stereo of berries, stereo of berries, ठीक है, ये वाला हो जाएगा आपका बेरी टाइप का, इसको बोलते हैं custard apple. Stereo of drupe, अगला हो जाएगा स्टेरियो ऑफ ड्रूप रूबस। अगला हो जाएगा कंपोजिट फ्रूट, लास्ट है ये। कंपोजिट fruits क्या होता है? Fruit develop from carpels and other part also, for example peduncle, axis, bract, इन सभी से अगर फॉर्मेशन होता है फ्रूट का तो ऐसे फ्रूट को कंपोजिट फ्रूट बोलते हैं। और ग्रुप ऑफ fruits, इसमें कई एक साथ मिल जाते हैं तो इसलिए कंपोजिट फ्रूट नाम यहाँ पे दिया गया। जैसे सोरोसिस, पहला हो जाएगा sorosis, develop from spike और स्पाइडेक्स, स्पाइक या स्पाइडेक्स से इसका फॉर्मेशन होता है। Flower fuse together by fleshy sepals and axis, जैसे पाइनएप्पल, इसके अंतर्गत हो जाएगा पाइनएप्पल। अगला syconus, develop from hollow pear shaped fleshy receptacles, it is also known as pseudocarp as the whole inflorescence, whole inflorescence. Hypanthodium for example इसका बेस्ट एग्जांपल हो जाएगा। फाइकस की जितनी स्पीसीज हैं सब में पाया जाता है वो, ठीक है। यानी कि ये आप देख रहे हैं गूलर का है fruits, ठीक है, यानी पूरा ये इन्फ्लोरेसेंस है। कुल मिला के इन्फ्लोरेसेंस को ही क्या बोला जाता है, फ्रूट टर्म यूज किया जाता है यहाँ पे। हाइपेंथोडियम हो जाएगा इसमें, ठीक, सिंकोनस। तो दोस्तों इस तरीके से जो टाइप्स ऑफ fruits था हमने यहाँ पे फिनिश कर दिया है। I hope कि आप लोगों ने अच्छे तरीके से समझ लिया है। और अगर समझ में आ गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। अगला वीडियो भी जल्द ही आपके सामने आ जाएगा।